हाई गाईज, वेलकम टूबी बैंकर, स्वागत आपका आज की क्लास में आज की वीडियो में मैं हूँ प्रीती मैम और आज में लेकर क्या गई हूँ आपके लिए एक और नहीं जबरदस्त वाली क्लास, क्या होने वाली है भाई आज की क्लास आज Basics English के सीरीज में सीखने वाले है prefer to के प्रयोग, जी हाँ prefer to के प्रयोग, बीच में आपको ये dash दिख रहा होगा, कहले blank दिख रहा होगा तो भाई इसका क्या मतलब है और इसको कैसे इस्तमाल करेंगे, ये सारी बाते जानेंगे prefer to के प्रयोग अगर आपने जान लिए, तो आप अपनी language को एक level up लेके जा सकते हैं यानि कि आप अपने language की standard को बदला हुआ महसूस करेंगे तो आज हम लोग Basics English के सीरीज में सीखेंगे prefer to के प्रयोग तो चलिए, शुरू करते हैं आज की class, उसके पहले अगर चानल पढ़ नहे हैं, पहली बार इस class को देख रहे हैं तो जल्दी से कर लिए चानल को subscribe, subscribe करते वर्ग बल आइकान दबाना बिल्कुल मत भूलेगा ताकि जब भी हमारी कोई नई class आए, सबसे पहले आपको पता लग जाए आप सीदे सीदे हमसे जोड़ सकते हैं इस WhatsApp नमबर के जरिए हमारी books, हमारी e-books, हमारी paid courses के बारे में जानने के लिए साथी साथ ये वाली class, इसके जैसी hero class, directly अपने mobile तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी social media sites पर follow तो चलिए, शुरू करते हैं आज की class, तो सबसे पहले मतलब जानेंगे कि prefer to और ये जो blank और बना हुआ है, इसका मतलब क्या है ठीक है, तो prefer dash to का क्या मतलब होता है, prefer to का मतलब होता है इस से अधिक ये पसंद है क्या मतलब हुआ, इस से अधिक ये पसंद है होता है ना हमें की दो चीजों से, एक चीज हमें जादा पसंद होती है दूसरे के मुकाबले है ना, दोनों चीजे पसंद है पर एक को आप जादा priority देते हो, जादा पसंद आती हैं आपको वो चीजे तो जब भी आप इस तरीके का वाक्य बोले, क्योंकि हम लोग हमेशा ही इस तरीके के वाक्यों का इस्तμαल करते हैं और लेकिन जब बात आती है अंग्रेजी में इन वाक्यों को बोलने की तब अच्छे अच्छों की हालत बिगड़ जाती है तो भई आज के बाद ये हमारे साथ तो नहीं होने वाला, क्यूं? क्यूंकि हमने पढ़ना है prefer to का प्रेयोग आज prefer to का मतलब क्या होता है? मतलब होता है इससे अधिक ये पसंद है, इससे अधिक ये पसंद है इस तरीके की जब भी आपने बात करनी हो तो आप prefer to का इस्तेमाल करेंगे कैसे करेंगे? चलिए देखते हैं prefer to क्या बताया? इससे अधिक ये पसंद जैसे example के तौर पर देखिए I prefer science to maths क्या है भई? I prefer science to maths मुझे maths से अधिक science पसंद है बोलते हैं ना हम लोग? भई मुझे इससे अधिक ये पसंद है मुझे उससे अधिक वो पसंद है ऐसे ही मुझे science से अधिक maths पसंद है या maths से अधिक science पसंद है आपकी मर्जी आपकी पसंद है भई? maths भी पसंद हो सकता है, science भी पसंद हो सकता है तो यहाँ पर मैंने example लिया है, मुझे maths से अधिक science पसंद है, I prefer science to maths, समझ में आ गया है यहाँ तक, अब चलिए, जानना जरूरी है क्या, इसका structure जानना बेहत जरूरी है, क्योंकि इसका structure आम structure नहीं है, कैसे देखे, सबसे पहले क्या हो जाएगा, prefer तो लगना ही लगना है, prefer प्रिफर के बाद, उसमें लगेगा noun, फिर क्या लगेगा, to लगेगा, और उसके बाद भी ध्यान देजे, noun ही लगेगा, क्या लगेगा, noun, prefer plus noun, plus to, plus noun, यह हो जाएगा इसका structure, बाकी subject और other words तो जैसे आते हैं, वैसे तो वो आएंगे ही, ठीक है, prefer plus noun, plus to, plus noun, यही एक simple सा, इसका जो है structure है, example के तौर पर, I, क्या हो गया subject हो गया, prefer to पढ़ने हैं, I prefer, plus noun के जगा पे, science, to के जगा पे, to, और फिर से noun के जगा पे, maths, क्यूंकि हम लोग यहाँ, science और math वाले पसंद की बात कर रहे हैं, वही वाला example हमने यहाँ पे ले रखा है, ठीक है, I prefer science to maths, prefer plus noun plus two plus noun, मुझे maths से अधे science पसंद है, अब जानेंगे किसका इस्तमाल किसके किसके साथ कर सकते हैं, इस्तमाल कर सकते हैं, prefer to का, p-r-e-f-e-r, spelling ध्यान से देखिएगा, prefer to का, I, you, we और दे के साथ, जैसे, I prefer to, you prefer to, we prefer to, they preferred, ठीक है, जैसे आएगा, वैसे फिर structure के हिसापस को set करते जाएंगे, लेकिन, क्या he sheet names के साथ यह इस्तमाल नहीं होगा, बिल्कुल होगा, कैसे, आगे बताऊंगी, बने रहेगा class के अंद तक, example तो हमने लिया, I prefer science to maths, मुझे maths से अधिक science पसंद है, I prefer science to maths, चलिए दूसरा example लेते हैं, we prefer lunch to breakfast, हमें breakfast से जादा lunch पसंद है, अब भाई, अपने अपनी पसंद हो सकता है, breakfast में किसी का पेटना भरता हो, lunch में भर जाता हो, इसलिए, उन्हें breakfast से जादा lunch पसंद हो है न, breakfast मतलब सुभे का खाना, सुभे नाश्ता जो करते हैं, lunch मतलब दोपहर का खाना, we prefer lunch to breakfast, बढ़ते हैं आगे, they prefer online classes to offline classes, उन लोगों को offline classes से जादा online classes पसंद है, आप लोगों को क्या पसंद है, online classes या offline classes, जी हाँ, ऐसे ही सवाल का जवाब है, मतलब ऐसे आपको किसी के बारे पसंद के बारे में पता हो, तब क्या बोलते हैं, they prefer online classes to offline classes, उन लोगों को offline classes से जादा online classes पसंद है, they prefer online classes to offline classes, you prefer shirts to t-shirts, आपको t-shirts से जादा shirts पसंद है, you prefer shirts to t-shirts, याद रखिएगा, जो चीज आप पसंद करते हैं, वो आप पहले बोलेंगे अंग्रेजी वाले वाक्य में, और जो चीज कम पसंद करते हैं, वो पहले बोलेंगे हिंदी वाले वाक्य में, देख रहे हैं न, इसको ऐसे समझेए, कि जिस चीज को ज़ादा पसंद करते हैं, अंग्रेजी में उसको पहले बोलेंगे, और जिसको कम पसंद करते हैं, उसको बाद में बोलेंगे, you prefer shirts to t-shirt, लेकिन हिंदी में यही चीज उल्टी हो जाती है, आप जिस चीज को कम पसंद करते हैं, उसको पहले बोलते हैं, और जो चीज को ज़ादा पसंद करते हैं उसको बाद में बोलते हैं जैसे आपको टी-शर्ट से ज़्यादा शर्ट पसंद है ऐसे ही बोलते हैं हम लोग हिंदी में इसी तरीके के वाकियों का इस्तमाल करते हैं अब बढ़ते हैं आगे अब देखिए ही शी इट नेम के साथ भी प्रिफर का इस्तमाल होगा लेकिन प्रिफर का इस्तमाल नहीं प्रिफर्स का इस्तमाल होगा प्रिफर्स टू देखिए एस लगा हुआ है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा प्रिफर्स के साथ एस लगा पसंद है, उसे कॉफी से ज़्यादा चाय पसंद है या टी पसंद है, बढ़ते हैं आगे, उसे मैगी से ज़्यादा चिल्ली पसंद है, क्या पसंद है? उसे मैगी से ज़्यादा चिल्ली पसंद है, बढ़ते हैं आगे, रोहन प्रिफर्स मोबाइल टू पीसी, रोहन को पीस अब भी तो सब को मोबाइल ही पसंद है ना रोहन प्रिफर्स मोबाइल टू पीसी रोहन को पीसी से जादा मोबाइल पसंद है रोहन प्रिफर्स मोबाइल टू पीसी रीता प्रिफर्स डेली टू मुंबई रीता को मुंबई से जादा दिल्ली पसंद है रीता प्रिफर्स ड ऐसे इस्तेमाल कर रहे हैं, कहां-कहां पर प्रिफर्स का इस्तेमाल हो रहा है, कहां पर प्रिफर्स में भी structure जो है वो same रहेगा, ये याद रखेएगा, ठीके मतलब same रह जाएगा, और structure भी same रह जाएगा, बस prefer के spelling में S लग जाएगा, तो ये prefers 2 बन जाएगा, clear, अब है बा झाइन तो सारे बोलते हैं ना जिनको कर्मिया पसंद होती है वो बोलते है तो क्या करना है आपको आपको करना है comment ऑंको एंसरमोंवक दिया है मैंने आंसर मुझे चाहिए सबका comment section में मुझे गर्मी से जादा тебяए गर्म वसन्ड पसंदगा है एसका अनुवाद यान he कि translation करना है prefer to का स्तमाल करके prefer to स्तमाल होगा कि prefers to स्तमाल होगा यह आपकी मर्जी है मैंने पढ़ा दिया है चलिए एक बार rewind करके वीडियो को देखिए आपको समझ आ जाएगा कि मुझे मुझे मतलब I क्या लगेगा उसके साथ prefer या prefers बिलकुल prefer लगेगा है ना मुझे गर्मी से जादा ठंड पसंद है इसका अनुवाद करके आपको लिखना है prefer to का यूज करके अनुवाद करना है और लिखना है answer में है ना comment section में answer कर दीजे और बस यह थी आज की class class कैसे लगी यह comment करके जरूर बताईए class पसंद आई है ऐसे conceptual classes आपको कैसे लगती है unique classes होती है कैसी लगती है आपको यह मुझे comment करके जरूर बताईए और class पसंद जब आही गई है तो like कर दीजे, share कर दीजे और channel को नहीं किया है अभी तक subscribe तो जल्दी से कर दीजे कहीं आगे आने वाली ऐसी ही conceptual classes miss ना हो जाएं आपको मिले जल्दी से जल्दी notification इसके लिए bell icon दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा और बस और क्या इसके साथ ही आप सब के सामने हैं भारत का एक लिलोता mini spoken English course यानि की नाम इसका mini है नाम प्यार से आप इसको छोटू बुला सकते हैं लेकिन काम इसके बड़े-बड़े है इस course में आपको मिल जाता है दुनिया का हर वो वाक्य जो आप इस्तमाल करते हैं अपने जीवनकाल में अंग्रेजी बोलने के लिए इन सारे वाक्यों का अनुवाद अगर आपने सीख लिया तो फिर अंग्रेजी बोलने से आपको कौन रोग सकता है कोई भी नहीं जी हाँ तो ये course जो है अल्रेडी आ चुकी है इस course की e-book भी आ चुकी है दोनों ही चीजे अगर आपको अभी तक नहीं मिली है तो कैसे मिल सकती है आपको करना है what's up किस नंबर पर 700-411-9526 यानि की 704-11-9526 इस नंबर पर करना है आपने what's up क्या लिख के भेजेंगे मुझे mini spoken English course की e-book और course चाहिए मुझे mini spoken English course की course और e-book चाहिए ये आपको लिख के भेजना होगा तो हमारी प्रतिनी धी द्वारा आपको ये दोनों चीजे भेज दी जाएगी अगर working day होगा तो आपको जल्दी मिल जाएगी अगर off होगा या festival होगा या holiday होगी तो थोड़ा सा विलंब हो सकता है तो कृपया प्रतीक्षा करें लेकिन message कर दिया है तो reply मिलेगा इसके लिए बिल्कुल बिल्कुल निश्यंत रहें clear थोड़ा सा धीरज बांदें क्योंकि हमारे executives की भी छुट्टियां होती है भई है ना festivals होते हैं सबके तो थोड़ा बहुत देर तो हो सकती है तो आप बिल्कुल प्रतीक्षा करें अगर आपने message कर दिया है तो reply मिलेगा इसके लिए निश्यंत हो जाएं और इसके साथ ही बहुत जल ला रही हूं तीन किताबें helping verb एक होने वाली है एक होने वाली है daily life sentences के उपर एक होने वाली है रोजाना प्रियोग होने वाले शब्दों के उपर तीनो किताबें बिल्कुल बहुत जल आपके पास होंगी आपके सामने होंगी तो थोड़ी सी प्रतीक्षा कर लें बहुत जल आ रही है तीनो किताबें बने रही है एकदम हमारे साथ, इसके साथ ही अगर आप हमसे जुढना चाहते हैं हमारे प्रीमियम वाटसप स्पोकर इंगलिश कोर्स पे, तो इसकी इंक्वाइरी आप इस नमबर पर कर सकते हैं, इंक्वाइरी किस बात की करनी है भाई, कि क्या कोर्स है, कितने दिनों का है, कब तक मैं स शुरू हो रही है, यह है basic English grammar course, grammar की बिल्कुल basic वाली course, बिल्कुल ठोक बजा के grammar की basics इसमें सही की जाती है, zero से सिखाया जाता है, तो बिल्कुल tension नहीं लेना है, कुछ भी नहीं आता grammar में, zero से सीखना है, तो बिल्कुल यही वाली course है, इसकी inquiry भी इस number पर कर सकते हैं, बच् क्योंकि बीबैंकर लेकर काया है basic English grammar for kids, जो कि छोटे बच्चों के लिए grammar की course है, तो इसकी inquiry भी आप इस number पर कर सकते हैं, सारी courses की inquiry करते वक्त जरूर पूछ लिया करिये कि इसकी अगली बात जो है, वो कब शुरू हो रही है, यह है basic English grammar and writing for school, school, अगर आप जाते हैं, आप किसी भी class में पढ़ते हों, आप किसी भी school में पढ़ते हों, आप किसी भी board के student हो, English के paper में, writing section और आपका grammar section में, अगर आपको भी दिक्कत होती है, दिक्कत का सामना करना पढ़ता है, तो यह course बिलकुल आपके लिए है, तो इसकी inquiry भी आप इस number पर कर सकते हैं, और अगर आप वाकरी एक serious aspirant है, जो ऐसे किसी भी competitive exam के तियारी कर रहे हों, जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो यह course बिलकुल आपके लिए है, चाहे आपकी RC हो, यानि की reading comprehension, चाहे आपका grammar हो, चाहे आपके vocabulary हो, चाहे आपके questions हो, बिलकुल latest pattern वाले, यह सारी चीज़े इसम बिलकुल निशिंत रहना है, English के syllabus के जिम्मेदारी हमारी इस course को आपके करने के बाद, clear, so इसकी inquiry भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं, so inquiry करते वाक ध्यान रखें, course का नाम लेकर के inquiry भेजेंगे, ताकि हमारे प्रतिनीधी आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुचा पाएं, जानकारी मिल्ले में फिर भी 12-40 घंटों का वक्त जो है, वो लग जाता है, working days में, और festivals में थोड़ा जादा लग जाता है, तुकर पर प्रतिक्षा करें, और अगर message कर दिया है, तो बिलकुल बिलकुल निशिंत हो जाएं, आपको reply ज़रूर मिलेगा, clear, so yes guys, that's it for today, thank you so much for watching, be with B-Banker, empowering life's true knowledge, thank you so much for watching, stay tuned to